दोस्तों, bollywood के मशहूर अभिनेता और director Mahesh manjrekar को पॉक्सो वाले मामले में Bombay हाई कोर्ट की तरफ से एक बड़ी राहत मिली है। आखिर क्या है पूरी खबर जानने के लिए हमारे साथ वीडियो में अंत तक बने रहें और साथ ही इस वीडियो को एक लाइक करना ना भूलें। दोस्तों, हाल ही में director Mahesh manjrekar की एक मराठी फिल्म नए वरण भट लोचा कौन ने कोचा रिलीज हुई। ये फिल्म इस वक्त विवाद में चल रही है। अपनी इस फिल्म की वजह से Mahesh manjrekar कानूनी मामले में फंसते हुए दिखाई दे रहे हैं। दरअसल दोस्तों, मामला यह है कि manjrekar पर इस फिल्म में दिखाए गए अश्लील सीन को लेकर केस दर्ज किया गया, तो वहीं इस मामले में एक बड़ा और नया मोड़ लिया है। Bombay हाईकोर्ट ने मंगलवार के दिन Mahesh manjrekar और फिल्म के निर्माताओं को नाबालिगों से जुड़े एक अश्लील सीन के लिए गिरफ्तारी पर रोक लगाने का काम किया है। कोर्ट की ओर से पुलिस को निर्देशक या फिर फिल्म की टीम के खिलाफ यौन अपराधों से बच्चों के संरक्षण अधिनियम के प्रावधानों के चलते कोई भी सख्त कार्रवाई न करने का निर्देश जारी किया गया है। इन धाराओं के तहत Mahesh manjrekar पर भी केस दर्ज किया गया था। बता दें कि Mahesh manjrekar के खिलाफ महिला पुलिस ने फरवरी के महीने में एक विशेष अदालत के आदेश के बाद एफआईआर दर्ज की थी और एक एनजीओ भारतीय स्त्री शक्ति की अध्यक्ष सीमा देशपांडे ने उनके खिलाफ शिकायत दर्ज की थी। Mahesh manjrekar और बाकी लोगों के खिलाफ भारतीय दंड संहिता की धारा दो सौ बानवे, चौंतीस, यौन अपराधों से बच्चों के संरक्षण अधिनियम की धारा चौदह और IT act की धारा सड़सठ, सड़सठ बी के तहत एफआईआर दर्ज की थी। बाद में फिर एक्टर ने इसी संदर्भ में बॉम्बे उच्च न्यायालय में एक याचिका दायर करते हुए मामले को रद्द करने और गिरफ्तारी पर रोक की मांग की थी। वैसे दोस्तों, इस बारे में आप क्या कहना चाहेंगे, आप हमें अपनी राय कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं और साथ ही bollywood की लेटेस्ट और इंटरेस्टिंग खबरों को जानने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।